Hello friend, welcome again my channel the bridge में Suresh patel आपके अपने चैनल THE BRIDGE में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है, आज हम विभवांतर के ऊपर अर्थात वोल्ट potential difference के ऊपर बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, Potential difference क्या होता है अर्थात विभवांतर क्या होता है? किसी एक बिंदु से दूसरे बिंदु पर करंट प्रवाहित करवाने पर पहले बिंदु और दूसरे बिंदु के ऊपर जो विभव का अंतर होता है उसी को हम विभवांतर कहते हैं। या फिर दूसरी भाषा में हम कह सकते हैं कि ए बिंदु से बी बिंदु तक करंट प्रवाहित करवाने पर जो बिंदु ए और बिंदु बी के बीच जो विभव का अंतर आता है उसे ही हम विभवांतर कहते हैं। उदाहरण के लिए मान लीजिए, मान लीजिए ये पॉइंट, ये एक पॉइंट है वी ए और ये दूसरा पॉइंट है वी बी, ठीक है। तो हम वी ए से करंट को प्रवाहित कराएंगे वी बी की ओर, ठीक है। तो जो Potential difference होगा वो क्या होगा, वी ए बी इजकल जहां से स्टार्ट हुआ कहां से, वी, वी ए से, तो वी ए माइनस कहां तक गया, वी बी। तो इसी को ही हम क्या कहते हैं, Potential difference कहते हैं, ठीक है। जो पोटेंशियल का वैल्यू जो होता है जहां से स्टार्ट होता है उसका अधिक होता है और जहां पर खत्म होता है उसका कम होता है, ठीक है दोस्तों। तो मान लीजिए यहां पर 20 वोल्ट है और पॉइंट वी बी पर 10 वोल्ट है, ठीक है। तो जब हमें Potential difference निकालना रहेगा तो हम क्या लिखेंगे, V A B equal V A minus V B, ठीक है। तो वी ए का वैल्यू क्या है 20 और वी बी का वैल्यू क्या है 10।
तो 20 माइनस 10 मीन्स 10 वोल्ट क्या हो गया हमारा Potential difference हो गया। ठीक है, इसलिए जिस पॉइंट से करंट बहना प्रवाह स्टार्ट होता है उसका उस वहाँ पर पोटेंशियल ज़्यादा होता है और जिस पॉइंट की ओर जाता है वहाँ पर पोटेंशियल कम होता है। क्योंकि जो हमारा, अ, अगर हम अगर पानी में भी पानी की बोतल के रूप में अगर एग्जाम्पल भी ले तो जहाँ पर अधिक पानी होगा वहाँ से पानी प्रवाहित होकर जिस बोतल में कम होगा उसकी ओर प्रवाहित होगा, उसी प्रकार इसमें भी है। ठीक है दोस्तों, तो VA जो होगा वो ग्रेटर देन VB होगा। ठीक है, ओके। और यदि, यदि हमारा करंट जो है, हमारा करंट जो है वो VB से स्टार्ट हो, ठीक है, VB से बहना स्टार्ट हो और VA की ओर हो, तो VB बड़ा होगा VA से। ठीक है, क्लियर, ओके। अब दूसरा पॉइंट, मान लीजिए ये एक V1 पॉइंट है और दूसरा V2 पॉइंट है और इसके अंदर V A, V1 से V2 की ओर करंट प्रवाहित हो रहा है। ठीक है, तो उस कंडीशन में हमारा फॉर्मूला क्या होगा, अगर करंट निकालना है तो I is equal V minus V1 minus V2, मान लीजिए अपन यहाँ पर एक रेजिस्टेंस भी है, ठीक है, ये आर रेजिस्टेंस है, तो VA से स्टार्ट हो तो VA माइनस V2, बीच में रेजिस्टेंस पड़ रहा है तो आर। ठीक है, इस प्रकार हम करंट को फाइंड आउट कर सकते हैं। मान लीजिए V1 का वैल्यू 20 वोल्ट है और V2 का वैल्यू 10 वोल्ट है और रेजिस्टेंस जो है वो 5 ओम है। ठीक है, तो हमें करंट फाइंड आउट करने के लिए कहा जाएगा, तो उस कंडीशन में हम क्या करेंगे, इसी फॉर्मूले के अनुसार करंट फाइंड आउट करना है तो आई V1 का वैल्यू क्या है, V1 का वैल्यू 20 है ट्वेंटी माइनस साइन का माइनस, वी टू का वैल्यू टेन है तो टेन, और आर का वैल्यू क्या है फाइव, ठीक है। तो इसको फाइंड आउट करेंगे तो एक मिनट सॉरी, माइनस टेन, ठीक है, तो ट्वेंटी में से टेन जाएंगे तो टेन बाई फाइव, टू एम्पियर इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। दूसरी कंडीशन, दूसरी कंडीशन, यदि ये वी वन है, ठीक है, और ये वी टू पॉइंट है, ठीक है, तो मान लीजिए पॉजिटिव वी वन है और इसमें क्या था, ये पॉजिटिव वी वन है और पॉजिटिव ही वी टू था। मान लीजिए हमको ऐसी कंडीशन दे दी जाए कि पॉजिटिव वी वन है और निगेटिव वी टू है, उस कंडीशन में अगर हमको करंट फाइंड आउट करने के लिए कहा जाए, करंट फाइंड आउट करने के लिए कहा जाए तो हम क्या करेंगे, करंट फाइंड आउट करने के लिए I is equal V one minus minus V two, और यहाँ पे हमने एक रेजिस्टेंस भी माना था ना, ये आर है, माइनस आर, ठीक है। तो वी वन माइनस और ये माइनस क्या होता है प्लस, तो ये प्लस वी टू आर, ठीक है, इस प्रकार होता है। अब मान लीजिए वैल्यू हमको दे दिया वी वन का ट्वेंटी वोल्ट माइनस वी टू का टेन वोल्ट और रेजिस्टेंस फाइव ओम। उस कंडीशन में हमारा करंट फाइंड आउट करना रहेगा, करंट क्या करना है हमको निकालना है। तो I इक्वल वी वन का वैल्यू क्या है ट्वेंटी प्लस का प्लस वी टू का वैल्यू क्या है टेन और आर का वैल्यू है फाइव, ठीक है। ट्वेंटी प्लस टेन थर्टी, फाइव का फाइव, ठीक है, फाइव फाइव सिक्स, फाइव से थर्टी को काटेंगे तो सिक्स, ठीक है। तो जो आई का वैल्यू है वो आ जाएगा सिक्स एम्पेयर। ठीक है दोस्तों, ये सारे क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जो कि लेटेस्ट कंपटीशन एग्जाम में काफ़ी पूछे जाते हैं। ठीक है दोस्तों, कुछ और Potential difference से रिलेटेड हम क्वेश्चन को देख लेंगे कि किस किस टाइप से पूछे जा सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब मान लीजिए वी वन है और ये रेजिस्टेंस है, रेजिस्टेंस आर है और ये वी टू है, ठीक है, माइनस वी टू है, ठीक है। परंतु अगर हमें दे दिए कि करंट का फ्लो जो है वो वी टू की ओर से हो रहा है, ठीक है, उस कंडीशन में हमारा फॉर्मूला क्या होगा करंट के लिए, I minus V two minus V one upon R. ठीक है, यदि मान लीजिए अब हमको उसी संख्या को लेंगे हम ताकि समझने में क्लियर हो, ठीक है, ठीक है, वैसे तो आप लोग को क्लियर हो जाएगा, आप कोई भी वैल्यू पुट करके फाइंड आउट कर सकते हैं। तो दोस्तों Potential difference क्या था कि किसी भी दो बिंदु के बीच के अंतर को ही हम विभवांतर कहते हैं। अर्थात यदि हम किसी एक बिंदु से, अर्थात हम किसी वी वन बिंदु से मान लीजिए वी वन पॉइंट से वीबी पॉइंट तक करंट को प्रवाहित करते हैं, तो जो बिंदु वी वन और बिंदु वीबी के बीच में जो करंट का अंतर आएगा उसको ही हम विभवांतर कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो आशा करता हूं कि आपको ये Potential difference का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। तो दोस्तों मिलते हैं एक और नए टॉपिक के साथ, पूरे कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट के साथ में। तो तब तक के पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you for watching.